हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो अभी देखिए लाइव मार्केट चल रहा है यहाँ पे और suzlon energy का मैंने चार्ट लगाया हुआ है, आपके सामने दिख रहा होगा। यहाँ पे ये suzlon energy limited India आपको एनएसई में दिख रहा है। तो आज का हम लोग थोड़ा इसमें एनालिसिस करते हैं और आज जो टेंथ अगस्त है आज, ठीक है, टेंथ, टेंथ है आप आज का डेट। तो आज के डेट के लिए हम लोग इसमें थोड़ा एनालिसिस करेंगे और इसमें पता, इसमें न्यूज़ है कि ये आज, आज इसका रिज़ल्ट आने वाला है, आज इसका रिज़ल्ट अपडेट है, तो इसका क्वार्टर रिज़ल्ट आएगा, आज अपडेट होगा। तो उसके हिसाब से जो भी फोरकास्ट रहेगा मैं आपको इसमें, इस वीडियो में मैं वो बताने वाला हूँ और वो इस पर लॉन्ग टर्म पे या फिर शॉर्ट टर्म पे कैसे इम्पैक्ट करेगा वो चीज़ भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इसमें देखिए अभी लाइव मार्केट आपको दिखा देता हूँ, अभी कैंडल स्टिक चार्ट में लगाता हूँ। तो देखिए अभी कैंडल स्टिक चार्ट मैंने अगर वन डे का लगाया तो ये यहाँ पे जो है ये आप, आप लोग जो देख रहे हैं दो कैंडल जो है इसमें ये डोजी बना है, ये टोटली डोजी है। और डोजी कैसा होता है, ऐसा होता है, मीन्स जहाँ ओपन होता है वहीं पे जाके ये क्लोज़ हो जाता है। तो जब भी ये जहाँ पे ओपन होता है और जहाँ पे क्लोज़ हो जाता है उसी लेवल पे, तो उसको हम लोग डोजी बोलते हैं। डोजी कई प्रकार के होते हैं और यहाँ पे जो डोजी बना है ये दोनों डोजी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डोजी है और उसके बाद एक हमें रिवर्सल देखने को मिलता है। तो देखिए जब भी ऐसा डोजी बनता है तब उसके बाद से एक मार्केट में रिवर्सल आता है और मार्केट इसका ऊपर की तरफ जाता है। अगर नीचे की तरफ में आ रहा होता है तो यहाँ से एक रिवर्सल होके मार्केट ऊपर की तरफ जाता है। तो ये दो डोजी बना है जो इसके बाद देखिए मार्केट एक पॉजिटिव मूवमेंट दे रहा है। जब भी डोजी बनता है तो उसके कन्फर्मेशन के लिए एक हमें कैंडल यहाँ पे दिखना चाहिए, उसके अगला कैंडल या तो ग्रीन होना चाहिए या तो रेड होना चाहिए। अगर डोजी के एक लास्ट में एक उसके बाद में अगर रेड कैंडल बनता है तो हम लोग नेगेटिव मानते हैं, और अगर एक हम लोग अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनता है तो हम लोग उसको पॉजिटिव रिवर्सल मानते हैं, बुलिश रिवर्सल मानते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका टेक्निकल एनालिसिस अगर हम लोग करेंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और इसका रिजल्ट अपडेट मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जुलाई सिक्स को, सिक्स जुलाई को यहाँ पे सिक्स जुलाई को इसका एक और रिजल्ट आया था। सिक्स जुलाई को मैं बता देता हूँ, यहाँ पे आपको लिख के बता देता हूँ। देखिए सिक्स जुलाई को था, सिक्स जुलाई को यहाँ पे जो इसका रिवेन्यू था वो रिवेन्यू 6.55 बिलियन का आया था, ठीक है। ये इसका रिजल्ट था, क्वार्टर रिजल्ट था। और यहाँ पे जो ईपीएस था, ईपीएस जो जिसको हम लोग अर्निंग पर शेयर बोलते हैं, वो आया था इसका माइनस वन पॉइंट फाइव फाइव, ठीक है, माइनस वन पॉइंट फाइव फाइव। तो दो दो चीज़ें मेनली हम लोग देखते हैं रिजल्ट में, एक तो हम लोग रिवेन्यू देखते हैं और उसके बाद ईपीएस देखते हैं। तो इस बार का, इस बार का जो कि टेंथ अगस्त को इसका रिजल्ट आने वाला है, इसमें, इसमें अगर हम लोग रिवेन्यू देखें तो रिवेन्यू हम लोग का eight point four, eight point nine four, eight point nine four two billion का इसका एस्टिमेटेड रिजल्ट बताया जा रहा है और ये हमारा रिवेन्यू रहेगा।
अगर इससे कम आएगा, अगर इससे कम आता है इसका रिवेन्यू आज के डेट में, अगर इससे कम आता है तो इसका मतलब कल इसमें थोड़ा नीचे की तरफ में मार्केट जाता हुआ दिख, दिखेगा। लेकिन अगर इससे एक पॉइंट भी, अगर 8.9 से अगर 9.0 भी इसका आ गया रिजल्ट और इसका रिवेन्यू बढ़ के आ गया तो कल इसका मार्केट ऊपर, बहुत ही ऊपर जाता हुआ दिख, दिखेगा। तो अगर आपने इसमें बाई करना है आप लोग को तो रिजल्ट से एक दिन पहले आप लोग को थोड़ा रिस्क अगर लेना है तो यहाँ पे आप लोग एक दिन पहले बाई करके आप लोग रिस्क ले सकते हैं, और नहीं तो कल का मार्केट अगर यहाँ पे रिजल्ट आज पॉजिटिव आ गया तो कल का मार्केट इसका यहाँ पे सर्किट में खुलेगा या फिर बहुत ही ज़्यादा ऊपर खुल सकता है। कम से कम ये चार परसेंट या पाँच परसेंट के आसपास में इसका ये रिजल्ट रिजल्ट आने के बाद इसका मूवमेंट हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए, आज जब भी डोजी के सामने यहाँ पे जो मैंने बताया ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। डोजी के बाद में अगर यहाँ पे पॉजिटिव कैंडल दिखता है तो ये हमारा पॉजिटिव सेंटीमेंट माना जाता है और उसी के हिसाब से इसमें पॉजिटिव मूवमेंट के लिए, इसमें बाई के लिए मतलब कि बाइंग का एक अपॉर्चुनिटी इसमें देखने को मिल रहा है। तो ये मैंने अभी कैंडल स्टिक चार्ट लगाया था। अभी देखिए वन मंथ का अगर मैं चार्ट लगाता हूँ यहाँ पे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे बड़ी बात यहाँ पे डबल पैटर्न बना है जो ये हम लोग डबल टॉप बोलते हैं, डबल टॉप बोलते हैं, वो रिवर्सल का पैटर्न होता है यहाँ से। और यहाँ आके नीचे भी, नीचे भी इसी हिसाब से एक डबल बॉटम बन के और ऊपर जाने के ऐसे चांसेस यहाँ पे बन रहे हैं। तो जब भी ऐसे चांसेस बनते हैं तो हम लोग एक फोरकास्ट कर रहे हैं और वो फोरकास्ट अगर पॉजिटिव होता है तो वैसे ही मार्केट ये रिवर्ट करने लगता है और वैसे ही मार्केट यहाँ पे ये परफॉर्म करता है। तो देखिए जब भी यहाँ पे अगर आप लोग को बाई करना है तो आप लोग ले सकते हैं 4.45 का। ये बहुत ही अच्छा ये अपॉर्चुनिटी आपको मिल रहा है और ये suzlon एनर्जी ऐसा ही है, ये साइक्लिक चलता है, एक महीना ऊपर जाएगा, एक फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर नीचे, ऐसे करता रहता है ये साइक्लिक रूप से। तो अगर ये तीन रुपये के आसपास में आता है या 3.5 पे तो इसको आप लोग बाई कर सकते हैं और अगर ये सिक्स रुपीज़ पे जाता है तो आप लोग सेल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी होता है इसमें और हमेशा ही ऐसे ही परफॉर्म करता है। अगर इसका चार्ट मैं आपको दिखाऊं तो ये आप लोग को साफ-साफ दिख जाएगा। तो इसमें कई लोग ऐसे ही पैसा कमाते हैं, जैसे कि नीचे आता है तीन चार चार साढ़े चार रुपये पे तो आप बाई कर लेते हैं और फाइव पे या सिक्स रुपीज़ पे जाता है तो वो लोग सेल कर देते हैं वहाँ पे। तो बहुत ही अच्छा इसमें अपॉर्चुनिटी अभी भी बन रहा है बाइंग करने के लिए। तो अगर आपने नहीं बाई किया है तो आप लोग बाई कर सकते हैं और अगर कुछ भी डाउट रहता है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए और कमेंट करके मुझे बताइए। तो Intangers India के चैनल पर विजिट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक का बटन दबा दीजिए अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो। Thank you दोस्तों।